खबर असरदार आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा। न्यूज़ अठारह के मेगा एग्जिट पोल में इस बार BJP छह राज्यों में क्लीन स्वीप करती दिखाई देती है, तो चार राज्यों में एनडीए को नुकसान भी होता नजर आ रहा है। इस पर एक रिपोर्ट देखिए।
ये सरकार चार सौ पार।
lok sabha chunav के न्यूज़ अठारह मेगा exit poll में एनडीए शानदार प्रदर्शन करता नजर आ रहा है। इस बार BJP छह राज्यों में क्लीन स्वीप करती दिखाई दे रही है, तो चार राज्यों में एनडीए को नुकसान भी होता नजर आ रहा है। सबसे पहले बात उन राज्यों की जहां BJP क्लीन स्वीप कर सकती है। देश की राजधानी दिल्ली में पिछली बार की तरह इस बार भी BJP क्लीन स्वीप कर सकती है। यहां BJP को कुल पांच से सात सीटें मिल सकती हैं। वहीं इंडिया गठबंधन का सुपड़ा साफ हो सकता है। वहीं पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में BJP को दोनों सूबों की सभी नौ सीटें मिल सकती हैं, जबकि congress एक सीट के लिए भी तरसती नजर आ रही है। नरेंद्र मोदी के गृह राज्य गुजरात में तो BJP क्लीन स्वीप की हैट्रिक लगाती नजर आ रही है। यहां सूबे की सभी छब्बीस सीटें BJP के खाते में जाती दिखाई दे रही हैं। वहीं सीएम मोहन यादव के नेतृत्व में मध्य प्रदेश की जनता BJP की झोली में सभी उनतीस सीटें डाल सकती है। यहां BJP को छब्बीस से उनतीस सीटें मिलती दिख रही हैं। पिछली बार छिंदवाड़ा सीट congress ने किसी तरह बचा ली थी, इस बार वो सीट भी बचाना congress के लिए बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। जबकि छत्तीसगढ़ में भी BJP क्लीन स्वीप कर सकती है। यहां BJP नौ से ग्यारह सीटें हासिल करती नजर आ रही है।
एनडीए सरकार चार सौ पार।
क्लीन स्वीप स्टेट वाले आंकड़े देखकर BJP की बांछें खिल सकती हैं, तो वहीं अब जिन आंकड़ों की हम बात करने जा रहे हैं उन्हें देखकर एनडीए को थोड़ी निराशा हो सकती है, क्योंकि ये वो राज्य हैं जहां न्यूज़ अठारह मेगा exit poll में एनडीए को नुकसान होता दिखाई दे रहा है। राजस्थान में BJP ने पिछली बार यानी दो हज़ार उन्नीस में क्लीन स्वीप करते हुए पच्चीस सीटें हासिल की थीं। वहीं इस बार एनडीए को दो से सात सीटों का झटका लग सकता है। इस बार सत्ताधारी एनडीए को अठारह से तेईस सीटें मिलती नजर आ रही हैं। वहीं बिहार में एनडीए को और बड़ा झटका लगता दिखाई दे रहा है। पिछली बार दो हज़ार उन्नीस में एनडीए ने यहां की चालीस सीटों में से उनतालीस सीटों पर कब्जा किया था, लेकिन इस बार एनडीए को पांच से आठ सीटों का नुकसान हो सकता है। हरियाणा जैसे सूबे में जहां एनडीए ने पिछली बार क्लीन स्वीप किया था, वहां इस बार BJP को तीन से पांच सीटों का नुकसान होता नजर आ रहा है। BJP को हरियाणा में इस बार पांच से सात सीटें मिल सकती हैं। उत्तर भारत के अलावा दक्षिण भारत में भी एनडीए को झटका लगता दिखाई दे रहा है। कर्नाटक में एनडीए ने जहां पिछली बार पच्चीस सीटें जीती थी, वहीं इस बार अठारह से बाईस सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है।
कुल मिलाकर बात यह कि न्यूज़ अठारह मेगा exit poll में एनडीए रिकॉर्ड जीत दर्ज करता नजर आ रहा है, लेकिन जहां जहां BJP को नुकसान हो रहा है वहां BJP को फिर से होमवर्क करना होगा।
न्यूज़ अठारह के मेगा exit poll में एमपी में BJP क्लीन स्वीप कर सकती है और छत्तीसगढ़ में भी BJP को नौ से ग्यारह सीटें मिल सकती हैं। यहां पर BJP का वोट प्रतिशत भी बढ़ रहा है दोनों ही राज्यों में। एग्जिट पोल को लेकर BJP खुश है तो congress चार जून के इंतजार की बात कहती नजर आ रही है।
न्यूज़ अठारह के मेगा exit poll में BJP ने उत्तर से लेकर दक्षिण तक कमाल करती दिख रही है। हिंदी पट्टी की पार्टी कही जाने वाली BJP न्यूज़ अठारह के मेगा exit poll में उत्तर से लेकर दक्षिण तक कमाल करती दिख रही है। यूपी से लेकर दिल्ली, हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश तक पूरे उत्तर भारत में BJP का डंका बजता दिख रहा है। तमिलनाडु और केरल में पहली बार कमल खिलता नजर आ रहा है, तो हरियाणा की दस लोकसभा सीटों में से BJP पांच से सात सीटें जीतती दिख रही है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की एक तरफा जीत हो सकती है। पार्टी छब्बीस से लेकर उनतीस सीटों को जीतकर इतिहास रच सकती है। एमपी के लिहाज से वोट शेयर की बात करें तो एमपी में BJP का वोट शेयर उनसठ फीसद रह सकता है। न्यूज़ अठारह के मेगा exit poll में congress को बत्तीस प्रतिशत वोट शेयर मिलने का अनुमान है, जबकि अन्य दलों का वोट शेयर नौ प्रतिशत रह सकता है। न्यूज़ अठारह का मेगा एग्जिट पोल के मुताबिक छत्तीसगढ़ में BJP को नौ से ग्यारह सीट मिल सकती है, वहीं congress के खाते में दो सीट आ सकती है। छत्तीसगढ़ में वोट शेयर की बात करें तो BJP का बावन फीसद वोट शेयर रह सकता है, वहीं congress को तैंतालीस प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान है। अन्य का पांच प्रतिशत वोट शेयर रह सकता है। एमपी और छत्तीसगढ़ के सीएम ने एग्जिट पोल के नतीजे पर खुशी जताई, साथ ही सभी सीटें जीतने का दावा किया।
जो सर्वे का पूर्वानुमान आया है और जिस ढंग से लगा है कि भारत में एक बार फिर यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी की सरकार बन रही है, मैं भगवान से कामना करता हूँ ये सरकार फिर भारत को आगे बढ़ाने में सिद्ध हो।
मुख्यमंत्री के नाते हमारा छत्तीसगढ़ के अलावा और भी कई प्रदेशों में जाना हुआ और सब जगह भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बहुत अच्छा वातावरण है। सभी लोग तीसरी बार आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं।
lok sabha chunav के नतीजे चार जून को आएंगे, ऐसे में सभी की निगाहें चार जून पर टिक गई हैं। Bureau report, news अठारह।
तो एग्जिट पोल में BJP को तीन सौ पचास से ज्यादा सीटों ने विपक्ष के होश उड़ाकर रख दिए। एक जून से लेकर चार जून तक विरोध की रणनीति इंडिया अलायंस ने तैयार कर ली है। इस पर रिपोर्ट दिखाते हैं आपको।
अब पूरा देश कह रहा है चार जून को चार सौ पार।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि चार सौ पार होगा और कई एग्जिट पोल ये दिखा रहे हैं कि एनडीए की सीटें चार सौ पार जा रही हैं। लेकिन चार सौ पार वाला ये एग्जिट पोल विपक्ष के नेताओं के गले नहीं उतर रहा है। एग्जिट पोल आने की आहट से ही विपक्ष के तमाम नेता एक जगह इकट्ठे हो गए। खड़गे के घर पर बैठक हुई, रणनीति तय हुई और उसके बाद डायलॉग शुरू हो गया।
सरकारी एग्जिट पोल करवाए हैं, ये बिल्कुल जाली हैं, बिल्कुल नकली हैं, बिल्कुल झूठे हैं। इंडिया जनबंधन के पार्टियों को दो सौ पचानबे सीटों से कम नहीं मिलने वाला है। हमारे निवर्तमान प्रधानमंत्री और निवर्तमान गृह मंत्री ये सब मनोवैज्ञानिक खेल खेल रहे हैं, दबाव डाल रहे हैं सभी विपक्ष की पार्टियों के ऊपर।
विपक्ष की रणनीति बिल्कुल सीधी और साफ है। प्रधानमंत्री मोदी की विजय को हजम कर पाना इंडिया अलायंस के लिए एकदम मुश्किल नजर आ रहा है। इसीलिए एग्जिट पोल करने वाली एजेंसियों को खरी खोटी सुनाई जा रही है। प्रधानमंत्री मोदी पर नए तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं और rahul gandhi तो आलोचना करने में इतने आगे बढ़ गए कि उन्होंने ये कह दिया कि प्रधानमंत्री मोदी की फैंटेसी का ये पोल है, ये एग्जिट पोल नहीं है।
इसका नाम एग्जिट पोल नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका। Thank you.
Sir कितनी सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से?
सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? Two ninety five, two ninety.
Exit poll का मतलब समझना भी जरूरी है। जब कोई वोटर मतदान करके मतदान कक्ष से बाहर निकलता है, उस वक्त कई एजेंसियां ये जानकारी नोट करती हैं कि किसको वोट दिया गया और इस तरह हजारों लोगों से ये पूछा जाता है कि आपने किसको वोट दिया। इस तरह सैंपल तैयार होते हैं और फिर वैज्ञानिक तरीके से तय किया जाता है कि किस पार्टी को कितनी सीटें आ रही हैं। एग्जिट पोल में ऐसी तमाम चौंकाने वाली बातें हैं जो विपक्षी महागठबंधन को काफी ज्यादा परेशान कर रही हैं। तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, इन पांचों राज्यों में bjp ने वो कर दिखाया है जिसकी उम्मीद की जा रही थी। न्यूज अठारह पोल हब के एग्जिट पोल बता रहे हैं कि दक्षिण की एक सौ इकतीस सीटों पर एनडीए को इक्यावन से चौवन सीटें मिल रही हैं। इंडिया गठबंधन को चौसठ से सड़सठ सीटें मिल रही हैं, जबकि अन्य दलों को चौदह से सत्रह सीट मिल रही हैं।
दो हज़ार उन्नीस के lok sabha chunav में BJP को आंध्र प्रदेश में एक प्रतिशत से भी कम वोट मिला था, लेकिन इस बार एग्जिट पोल का दावा है कि आंध्र प्रदेश में एनडीए को बड़ी सफलता मिल रही है।
और उधर BJP ने एग्जिट पोल पर विपक्षी नेताओं की तरफ से जो बयान आया इस पर निशाना साधा और दिन में सपने देखने का तंज भी कस डाला। देखिए जरा।
कि विपक्ष की साख अब देश में नहीं बचा है। जिस पार्टी को लोग उत्तर भारत की पार्टी कहते थे, आज दक्षिण भारत में अपना प्रदर्शन, पुरजोर प्रदर्शन नरेंद्र मोदी का हुआ है।
हमेशा बार बार कहते हैं, लोग दिन में सपने देखते हैं, उस पर कोई पाबंदी नहीं है। congress की हालत इसीलिए हुई है और आगे और होगी क्योंकि दिन में सपना देखना इन्होंने बंद नहीं किया है। जमीन पर काम करें, जनता का विश्वास जीतें, खाली मोदी जी की आलोचना और गाली गलौज बंद करें।
तो आपने सुना कि कैसे विपक्ष पर निशाना साध साधा जा रहा है। इधर आम आदमी पार्टी के विधायक और लोकसभा प्रत्याशी सोमनाथ भारती ने यह दावा कर चुनावी माहौल को दिलचस्प बना दिया कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। सोमनाथ भारती ने कहा कि अगर नरेंद्र मोदी तीसरी बार पीएम बने तो वो सिर मुंडवा लेंगे। इस पर BJP उनका सिर मुंडवाने के लिए मदद भेजने में जुट गई है। देखिए जरा।
lok sabha chunav के नतीजों से पहले आए तमाम एग्जिट पोल में एनडीए रिकॉर्ड सीटें जीतती नजर आ रही है। फिर भी विपक्षी नेताओं ने आंख बंद कर एग्जिट पोल के रुझानों को नकारना शुरू कर दिया है। आम आदमी पार्टी के विधायक और नई दिल्ली सीट से प्रत्याशी सोमनाथ भारती ने तो यहां तक दावा कर दिया कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। सोशल साइट एक्स पर उन्होंने लिखा, अगर नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने तो मैं अपना सिर मुड़वा लूंगा। मेरे शब्दों को लिखकर रख लो, चार जून को सभी एग्जिट पोल गलत साबित होंगे और मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। दिल्ली में सभी सात सीटें इंडिया गठबंधन को मिलेगी। सोमनाथ भारती के इस दावे पर BJP की ओर से प्रतिक्रिया आने में देर नहीं लगी। न्यूज़ अठारह इंडिया से खास बातचीत में केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने कहा कि नाई उनके घर के बाहर ही बैठा है, सोमनाथ भारती जब कहे तब भेज दूं।
मेरा बाल काटने के लिए मेरा नाई बाहर बैठा है, सोमनाथ भारती के लिए भेज देता हूँ, कटवाने की जरूरत पड़ेगी मुजफ्फरनगर का अच्छा नाई भेजूंगा उनके लिए।
वहीं BJP नेता तेजिंदर बग्गा ने संजीव बालियान से भी दो कदम आगे बढ़ते हुए सोशल साइट एक्स पर लिखा कि मेरे प्रिय मित्र सोमनाथ भारती का कहना है कि अगर मोदी फिर से प्रधानमंत्री बने तो अपना सिर मुड़वा लेंगे। मैं इस महान कार्य में अपना योगदान देना चाहता हूं। कृपया आवश्यक कार्रवाई करें और वीडियो अपलोड करें। अब सोमनाथ भारती और bjp दोनों को चार जून का इंतजार है, जब नतीजे आएंगे और अगर नतीजे bjp के पक्ष में आए तो क्या सोमनाथ भारती अपने लिखित ऐलान पर अमल करेंगे, ये देखना दिलचस्प होगा।
तो लोकसभा के नतीजों का, चुनाव के नतीजों का ऐलान होना बाकी है, इंतजार किया जा रहा है। इधर अरुणाचल विधानसभा के चुनावी नतीजों ने bjp विरोधियों के होश उड़ाकर रख दिए हैं। चार जून से पहले दो जून के नतीजों ने संकेत दे दिए कि bjp एक बार फिर से देश में ऐतिहासिक जीत दर्ज कर सकती है।
अरुणाचल में खिला कमल, मोदी की गारंटी पूरी।
मैं अरुणाचल अनेकों बार आया हूं, लेकिन आज मिजाज कुछ अलग ही नजर आ रहा है।
अरुणाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में bjp को मिली प्रचंड जीत ने साबित कर दिया है कि मोदी की गारंटी अरुणाचल प्रदेश में पूरी हो गई है। bjp की प्रचंड जीत ने कहीं ना कहीं साबित कर दिया है कि अरुणाचल विधानसभा की तरह bjp को दूसरे राज्यों से भी ऐसी शानदार जीत मिल सकती है। हैरानी की बात तो यह है कि bjp को कड़ी टक्कर देने का दावा करने वाली congress का बहुत बुरा हाल अरुणाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में हुआ है। congress बहुत बुरी तरह से हारी है, जबकि bjp को अरुणाचल प्रदेश में पूर्ण बहुमत मिल गया है। अरुणाचल में हैट्रिक, दो जून को आए चार जून के नतीजे। अरुणाचल विधानसभा में कुल साठ सीटें हैं, जिसमें से bjp को कुल छियालीस सीटों पर जीत हासिल हुई है, जबकि एन सी पी को पांच सीट पर जीत हासिल हुई है। वहीं पी पी ए दो सीट पर जीत पाई है और अन्य ने छह सीटों पर जीत दर्ज की है, जबकि congress को बड़ी मुश्किल से एक सीट पर जीत हासिल हुई है।
इस बार अरुणाचल प्रदेश में एक नया रिकॉर्ड भारतीय जनता पार्टी ने बनाया है। जैसे आपने कहा, दो हज़ार उन्नीस इलेक्शन में we won the election by by winning forty-one seats दो हज़ार उन्नीस में। इस बार तो दो हज़ार चौबीस में we have won forty-six seats.
Arunachal में bjp के मौजूदा सी एम पेमा खांडू पर pm modi का भरोसा और जीत की गारंटी सच साबित हुई। अरुणाचल विधानसभा चुनाव में यह bjp की लगातार तीसरी जीत है, जो साबित करता है कि pm modi के चार सौ प्लस के नारे ने कितना जबरदस्त असर अरुणाचल में दिखाया है।
समय कोई भी हो, वर्ष कोई भी हो, महीना कोई भी हो, मेरा काम सिर्फ और सिर्फ देशवासियों के लिए होता है, जनता जनार्दन के लिए होता है, आपके लिए होता है।
नौ मार्च को pm modi जब अरुणाचल में चुनावी दौरे पर गए थे तो उस वक्त pm modi ने साफ कहा था कि पूरा नॉर्थ ईस्ट देख रहा है कि मोदी की गारंटी कैसे काम कर रही है। pm modi के इस कॉन्फिडेंस का असर अरुणाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव के नतीजों में साफ देखा जा सकता है। पूर्ण बहुमत के साथ bjp ने अरुणाचल में जीत की हैट्रिक लगाई है।
साथियों, मोदी की गारंटी, मोदी की गारंटी ये तो सुन ही रहे हैं आप लोग, लेकिन मोदी की गारंटी का मतलब क्या होता है ये जरा अरुणाचल में आएंगे ना, इतने दूर सुदूर आपको साक्षात नजर आएगा। पूरा नॉर्थ ईस्ट देख रहा है कि मोदी की गारंटी कैसे काम कर रही है।
अरुणाचल विधानसभा में मिली प्रचंड जीत के बाद से pm modi समेत पूरी bjp गदगद है। अरुणाचल प्रदेश में साठ विधानसभा सीटों पर उन्नीस अप्रैल को वोटिंग हुई थी। आज केवल पचास सीटों पर ही काउंटिंग हुई है। ऐसा इसलिए क्योंकि bjp पहले ही निर्विरोध दस सीटें जीत चुकी है। bjp ने अरुणाचल प्रदेश में सभी साठ सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे। वहीं congress ने केवल चौंतीस विधानसभा सीटों पर ही अपने उम्मीदवार उतारे थे। वहीं नॉर्थ ईस्ट के सिक्किम में भी congress को जबरदस्त झटका लगा है। यहां पर congress और bjp का एस के एम ने सूपड़ा साफ कर दिया है। दो हज़ार उन्नीस में एस के एम और bjp का गठबंधन था, लेकिन इस बार नहीं था, जिसका नुकसान कहीं ना कहीं bjp को हुआ। कुल मिलाकर नॉर्थ ईस्ट के दो राज्य अरुणाचल और सिक्किम में एक जगह bjp को बम्पर बहुमत मिला है, जबकि दूसरी जगह सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा ने congress और bjp का सफाया कर दिया है। कुल मिलाकर bjp के लिए दो जून से नतीजों की अच्छी शुरुआत हो गई है। दो जून को विधानसभा के नतीजे के बाद अब चार जून को लोकसभा के नतीजों पर देश की निगाहें टिकी हैं।
बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान पर एक बार फिर से हमला करने की कोशिश को मुंबई पुलिस ने नाकाम कर दिया। नवी मुंबई पुलिस ने लॉरेंस बिश्नोई के गिरोह के चार लोगों को गिरफ्तार किया जो पनवेल में अभिनेता सलमान खान की कार पर हमला करने की योजना बना रहे थे। इसके लिए पाकिस्तानी हथियार सप्लायर से हथियार मंगवाने की भी योजना थी। देखिए रिपोर्ट।
सलमान खान शूटआउट में नया पर्दाफाश। सलमान को ए के सैंतालीस से मारने का था प्लान। पाकिस्तान से हुई थी हथियारों की डील। लॉरेंस गैंग के चार शूटरों का बड़ा कबूलनामा।
सलमान खान पर एक बार फिर हमला करने की कोशिश को मुंबई पुलिस ने नाकाम कर दिया। नवी मुंबई पुलिस ने लॉरेंस गैंग के चार शूटरों को गिरफ्तार किया है। ये वो शूटर हैं जिन्होंने पनवेल में सलमान खान की कार पर हमला करने की योजना बनाई थी। धनंजय उर्फ अजय कश्यप, संदीप विश्नोई उर्फ गौरव भाटिया, वासफी खान उर्फ वसीम चिकना और जीशान खान उर्फ जावेद खान, ये लॉरेंस गैंग के वो गुर्गे हैं जिन्होंने सलमान खान पर हमला कर उन्हें खत्म करने का पूरा प्लान तैयार कर लिया था। पुलिस सूत्रों के मुताबिक गिरफ्तार किए गए चारों आरोपी लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गे हैं, जिनमें से लॉरेंस गैंग के शूटर अजय कश्यप ने पाकिस्तान में बैठे डोगर से बात की। इस बातचीत में अजय कश्यप ने डोगर से हथियारों की डील भी की, जबकि लॉरेंस गैंग के शूटर अजय कश्यप से सुखा नाम का शूटर भी जुड़ा हुआ था। सुखा सीधे अनमोल बिश्नोई के संपर्क में था। दावा है कि सुखा और अजय कश्यप ने सलमान खान को बुलेट प्रूफ गाड़ी में मार देने की योजना बनाई थी। इसके लिए अजय कश्यप और उसके गुर्गों ने सलमान खान के फार्म हाउस और मुंबई वाले घर की रेकी की थी।
हम लोगों ने हमारे कुछ इन्फॉर्मर और हमारे कुछ पुलिस ऑफिसर्स, इनको ये लोगों का जो लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप का जो व्हाट्सएप ग्रुप और बाकी सोशल मीडिया के जो ग्रुप्स है उनमें हम लोगों ने इनको इसमें इन्फिल्ट्रेट किया। उसके बाद ये हम लोगों को ये इन्फॉर्मेशन मिली कि इसमें काफ़ी दम है और वो इन्फॉर्मेशन वर्कआउट करने जैसी है। उसके बाद हम लोगों ने ये जो चार आरोपी है उनको एक हैदराबाद से, एक बैंगलोर से, एक संभाजीनगर से इनको अरेस्ट किया। इनको अरेस्ट करने के बाद बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम लोगों को मिली है।
पहली बार चौदह अप्रैल को सलमान के घर फायरिंग हुई थी, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले की जांच शुरू की। इसी कड़ी में लॉरेंस गैंग के चार गुर्गे सलमान खान के फार्म हाउस की रेकी करते हुए गिरफ्तार हुए। चारों शूटर्स को ए के सैंतालीस सहित कई अन्य हथियार से फायरिंग करने के आदेश दिए गए थे। सबूत के तौर पर पुलिस को आरोपियों के मोबाइल से कई वीडियो भी मिले हैं। पुलिस को यह भी जानकारी मिली है कि मुंबई, रायगढ़, नवी मुंबई, थाने, पुणे और गुजरात से आने वाले लॉरेंस बिश्नोई और संपत नेहरा गैंग के तकरीबन साठ से सत्तर गुर्गे सलमान खान पर नजर रखे हुए हैं। ये नाबालिगों के जरिए सलमान पर अटैक करने का प्लान बना रहे थे और अटैक के बाद इनका प्लान बोट के जरिए कन्याकुमारी से श्रीलंका भाग जाने का था। सलमान के घर पर हुई फायरिंग मामले में लॉरेंस बिश्नोई और अनमोल बिश्नोई मुख्य आरोपी हैं। इसके अलावा गोल्डी बरार, रोहित गोदारा, संपत नेहरा समेत अठारह आरोपियों के नाम हैं।
और इसी के साथ खबर असरदार के इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। नमस्कार।